नमस्कार दोस्तों, welcome to study news. आज हम जानेंगे nisharga chakrawat ke bare me, जो अरब की खाड़ी से उठने वाला है और गुजरात और महाराष्ट्र को प्रभावित करेगा। चलिए जानते हैं। तो देखिए, according to the Indian meteorologically department, cyclone Nisarga will hit the ground near Alibag tomorrow. मतलब कल ये अलीबाग यानी महाराष्ट्र के अलीबाग में nisharga cyclone टकराएगा, ये भारतीय मौसम विभाग ने कहा है। इसकी स्पीड 100 किलोमीटर पर आवर रहने वाली है। भारी बारिश होने की संभावना है। महाराष्ट्र के कई इलाकों में भारी बारिश हो सकती है, जैसे पालघर, पुणे, थाने, Mumbai, धुले और नासिक। डॉक्टर अनुपम कश्यपी ने, जो भारतीय मौसम विभाग के वैज्ञानिक हैं, जिन्होंने इस चक्रवात की सूचना दी है। आप देख सकते हैं इंडिया मेट्रोलॉजिकली डिपार्टमेंट का ऑफिशियल साइट है। यहाँ आप देख सकते हैं कि भारत में कहाँ कहाँ प्रभाव डालेगा ये nisharga चक्रवात। अधिकतर आप देख सकते हैं महाराष्ट्र में इसका इम्पैक्ट ज़्यादा पड़ेगा और गुजरात की तरफ भी इसका प्रभाव पड़ेगा। चक्रवात अरब की खाड़ी से उठेगा और तूफान और भारी बारिश महाराष्ट्र के इलाकों में हो सकती है। ये जो नाम है nisharga, nisarga नाम बांग्लादेश ने दिया है। इसका मतलब होता है प्रकृति और भारत के पड़ोसी देश। अलग-अलग देश चक्रवातों का नाम देते रहते हैं। nisharga चक्रवात अरब सागर में भारी दबाव के कारण दोपहर में तूफानी चक्रवात में बदल गया था और भारी बारिश तूफान देखा गया। इसके कारण महाराष्ट्र और गुजरात के कई इलाकों में हाई अलर्ट जारी कर दिया गया है। तटीय इलाकों से मछुआरों और लोगों को हटने की सूचना दी दी गई है। nisharga चक्रवात का जायज़ा लेने के लिए नरेंद्र मोदी जी भी गए और उन्होंने उसका पूरा जायज़ा लिया और लोगों के कुशल होने की कामना की। आप जानते हैं कि इससे कुछ दिन पहले भी एक cyclon आया था जिसका नाम था अम्फान। इसकी रफ्तार छियानवे किलोमीटर पर, पर आवर थी और यह पश्चिम बंगाल में आया था। इससे कोलकाता में बहुत नुकसान हुआ था और कुछ उड़ीसा के भागों में भी नुकसान हुआ था। तो ये था पूरा एनालिसिस nisharga चक्रवात के ऊपर। nisharga चक्रवात महाराष्ट्र को बहुत ज़्यादा प्रभावित कर सकता है। धन्यवाद। So subscribe, comment and share this video. Thank you.